सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? होप सो आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है CA Ayush Jain और आज अपन स्टार्ट करने वाले हैं नेक्स्ट चैप्टर जो कि है time of supply of goods. CA intermediate का next chapter time of supply of goods. Sir ये चैप्टर कौन देख सकता है ये वीडियो? तो अगर आपने एक भी बार नहीं देखा हो तो भी आप ये देख सकते हो, और अगर आप रिवीजन पर्पस के लिए आए हो तो भी आप ये वीडियो देख सकते हो। अपन आधे घंटे में बहुत ही क्रिस्प में सारे प्रोविजंस को कवर करेंगे along with examples wherever necessary. तो सबसे पहले देखते हैं इस चैप्टर की थीम, एक्चुअली ये चैप्टर का पर्पस क्या है। तो सर GST में हमने पहले देखा कि GST लगेगा कि नहीं लगेगा वो कौन बताता है, तो वो चैप्टर नंबर 2 सप्लाई बताता है, जो कि मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में कवर कर चुका। अगर आप लोग नहीं देखे हो तो देख सकते हो। तो GST लगेगा कि नहीं लगेगा वो बताता है सप्लाई। अगर अब GST लगेगा तो सर GST कब लगेगा, व्हेन GST shall be leviable. तो GST कब लगेगा ये टाइम ऑफ सप्लाई बताता है। यानी कि एक ट्रांजैक्शन जो भी होता है, एक सप्लायर गुड्स बेचता है रिसिपिएंट को, तो उसमें मल्टीपल इवेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, जैसे dispatch of goods, invoice, payment. तो इन सब केसेस में क्या यहाँ पे ये एक मंथ में होता है, ये सेकेंड मंथ में होता है, थर्ड मंथ में होता है। तो सर इनवॉइस के टाइम पे टाइम ऑफ सप्लाई माना जाएगा और GST तब चार्ज होगा और सरकार को पे होगा, या रिमूवल के टाइम पे होगा या डिस्पैच के टाइम पे होगा। ये सब केसेस को डील करता है ये वाला चैप्टर टाइम ऑफ सप्लाई। तो हम स्टार्ट करते हैं। सर कौन कौन से सेक्शंस कवर है इसमें? तो सेक्शन 12 कवर है time of supply of goods, section 13 covered है time of supply of services, and section 31 पढ़ेंगे साथ में जो कि बोलता है इनवॉइस के बारे में। इस चैप्टर में हम लोग क्या क्या देखेंगे sir? Time of supply goods का देखेंगे, टाइम ऑफ सप्लाई गुड्स का देखेंगे और टाइम ऑफ सप्लाई सर्विसेज का देखेंगे। गुड्स के केस में 4 केस देखेंगे, सप्लाई सर्विसेज के केस में 4 केसेस देखेंगे। Time, time of supply of goods किस में? फॉरवर्ड चार्ज में, रिवर्स चार्ज में। Time of supply of services forward charge में, रिवर्स चार्ज में। Time of supply of goods में वाउचर्स का केस देखेंगे, सर्विसेज में भी वाउचर्स का केस देखेंगे एंड रेसिडुअल केसेस दोनों में देखेंगे। ये मिलके 8 केसेस बन जाते हैं और इसके अलावा छोटी बहुत चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो सर स्टार्ट करते हैं। सेक्शन 12 क्या बोलता है? सेक्शन 12 बोलता है time of supply of goods under forward charge. मतलब हमको बेसिकली इस चैप्टर में पढ़ना क्या है? Time of supply of goods पढ़ना है और सर्विसेज पढ़ना। गुड्स में 4 केसेस पढ़ना है, सर्विसेज में 4 केस पढ़ना है। और वो 4 केसेस क्या क्या हैं? Forward charge, reverse charge, vouchers और रेसिडुअल केसेस, जिसमें से फॉरवर्ड चार्ज और रिवर्स चार्ज बहुत इंपॉर्टेंट है और ज़्यादातर वही क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सर फॉरवर्ड चार्ज में टाइम ऑफ सप्लाई कब माना जाएगा? तो डेट ऑफ इनवॉइस या तो फिर last date on which invoice shall be issued, whichever is earlier. मतलब एक्चुअल डेट ऑफ इनवॉइस या लास्ट डे इनवॉइस कब इशू हो जाना चाहिए था, वो दोनों का विच एवर इज अर्लियर। तो अब सर हम देखते हैं कि सेक्शन 31 बताते हैं कि सर लास्ट डे ऐसा कौन सा है जब इनवॉइस इशू हो जाना चाहिए था।
तो इसमें तीन केसेस हैं, सेक्शन 31(1, 31(4, 31(7। तो 31(1 बोलता है where supply involves removal of goods, यानी कि मैं एसी, फ्रिज या फिर ऐसा कुछ भी बेच रहा हूँ जिसमें मेरे को गुड्स रिमूव करना पड़ता है, उस केस में last date of issue of invoice क्या रहेगी, बिफोर और at the time of removal of goods, ठीक है। यानी कि अगर मैं बोलूँ कि फ-, अ, where goods involve removal of the goods, where supply involves removal of the goods, तो इसमें क्या होगा सर, यहाँ पे मेरे, यहाँ पे समझ लो मेरी डील हुई, यहाँ पे मेरे गुड्स रिमूव्ड हुए, यहाँ पे मेरा इनवॉइस बना, यहाँ पे मेरा पेमेंट आया। तो in, uh, case of goods which involves removal, तो इस केस में टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा, तो टाइम ऑफ सप्लाई बोलता है date of issue of invoice या फिर last date of issue of invoice. और लास्ट डेट क्या बोलता है, बिफोर और at the time of removal of goods, यानी कि इस केस में बिफोर और at the time of removal of goods या फिर date of invoice whichever is earlier, इस केस में रिमूवल है इसलिए यहाँ पे टाइम ऑफ सप्लाई ये हो जाएगा। नेक्स्ट केस देखते हैं, where continuous supply of goods involve है। कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स क्या होता है, जहाँ पे 3 महीने से ज़्यादा कंटिन्यूअसली आपका कॉन्ट्रैक्ट है और उसमें गुड्स सप्लाई हो रहे हैं। तो उसमें बोलते हैं सर सक्सेसिव पेमेंट्स या फिर सक्सेसिव स्टेटमेंट, अगर ये इन्वॉल्व है तो बिफोर और at the time of such statement. यानी कि अगर मैं बात करूं इसकी, सर मेरा कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स है और यहाँ पे मेरा पूरा सप्लाई होता रहता है गुड्स का, यहाँ पे मैंने इनवॉइस बनाया, यहाँ पे मेरा पेमेंट आया, और यहाँ पे मैं अपने स्टेटमेंट्स भेजता रहता हूँ कि सर ये स्टेटमेंट हो गया, आपका 20% वर्क कंप्लीट हो चुका है, आपका 50% वर्क हो चुका है, आपका 60% वर्क हो चुका है। तो इस केस में टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा, तो बोलते हैं कि date of issue of invoice या फिर last date on which invoice shall be issued. फिर अपन कहे कि लास्ट डेट क्या है सर, तो लास्ट डेट क्या बोलती है कि जहाँ पे स्टेटमेंट आ रहे हो या फिर पेमेंट्स आ रहे हो, ठीक है। तो इसका मतलब हो जाता है कि date of issue of invoice या फिर डेट ऑफ स्टेटमेंट जब आ रहे हो विच एवर इज अर्लियर, तो इस केस में यहाँ पे 20% इशू हुआ तो यहाँ पे आपका एक इनवॉइस रेज होगा, टैक्स पे होगा, यहाँ पे एक इनवॉइस पे होगा, यहाँ पे एक इनवॉइस पे होगा, ठीक है। और मान लो 100% वर्क यहाँ पे पे हुआ तो सर दू-, 100% वाले का कब होगा, तो 100% वाले का bill in date of issue of invoice पे होगा, क्योंकि अपन की कंडीशन बोलती है date of issue of invoice और successive payment whichever is earlier, ठीक है। अब बोलते हैं goods send on approval basis. Sir approval basis पे बेच रहे हैं, इसका मतलब क्या होता है, मैं यहाँ पे दिल्ली पे बेचा हूँ, मेरे को मुंबई वाले ग्राहक को मैंने एक अपना गुड्स भेज दिया है कि सर आप देख लेना, देख लेना, अगर आपको अच्छा लगे तो आप खरीद लेना, नहीं तो रिटर्न कर देना। तो इस केस में सर सप्लाई कब मानेंगे, टैक्स कब पे करेंगे? तो अगर मैं गुड्स भेज रहा हूँ तो उसी दिन मान लूँ तो ये तो सर गलत हो जाएगा क्योंकि अभी सेल हुआ नहीं है। तो इस केस में बोलता है कि या तो at the time of supply यानी कि at the time of confirmation, जब सामने वाला कंफर्मेशन दे देगा, या फिर 6 मंथ फ्रॉम रिमूवल, या फिर 6 मंथ फ्रॉम रिमूवल, यानी कि सर मैंने यहाँ पे अपना, यहाँ पे मेरी डील हुई, यहाँ से मैंने गुड्स रिमूव कर दिया, यहाँ पे मेरे सिक्स मंथ ओवर हो रहे हैं, तो इस केस में सब टाइम ऑफ सप्लाई कब मानेंगे? तो सर मेरा गुड्स रिमूव्ड हो गया तब मैं मान लूँगा क्या? तो तब नहीं मान पाऊँगा क्योंकि ये सेल नहीं है, ये जनरल केस नहीं है। अगर ये फर्स्ट वाला केस होता तो यहाँ पे ही मेरे को टाइम ऑफ सप्लाई मान लेना था, बट ये मेरा जनरल केस नहीं है। मैंने गुड्स रिमूव तो करें बट किस बेसिस पे करें? सेंट और अप्रूवल बेसिस पे करें। तो इस केस में मेरा गुड्स यहाँ पे रिमूव हो रहे हैं। अब मान लो मेरा कंफर्मेशन यहाँ पे दे देता है क्लाइंट कि हाँ यार जो तूने यार दिल्ली से गुड्स भेजे थे ना वो बहुत अच्छे थे और मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ इन गुड्स को, पेमेंट वगैरह डाल दूंगा, तो इस केस में मेरा टाइम ऑफ सप्लाई ये हो जाएगा। बट अगर वो कंफर्मेशन देता है यहाँ पे, यानी कि छः महीने के बाद में, तो गुड्स सेंड होने के छः महीने में ही हम मान लेंगे कि हमारी सप्लाई हो गई है और हमको इनवॉइस बनाना पड़ेगा, टैक्स पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर मैं सेक्शन ट्वेल्व को रिकैप करूं तो सेक्शन ट्वेल्व क्या बोलता है? Time of supply of goods under forward charge. Forward charge में क्या? Date of issue of invoice और last date of issue of invoice whichever is earlier. तो मैं आप देखते हैं कि last date of issue of invoice क्या है, तो where supply involves removal of the good, तो लास्ट डेट क्या है? बिफोर और time of removal of goods. But continuous supply है तो सक्सेसिव स्टेटमेंट और गुड्स सेंड और अप्रूवल बेसिस है तो at the time of confirmation या फिर सिक्स मंथ फ्रॉम रिमूवल। ये अगर कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है तो सेक्शन ट्वेल्व के हिसाब से आपको टाइम ऑफ सप्लाई, अ, वो डेट मान ली जाएगी और आपको GST रिकवर और पे करना है गवर्नमेंट को। I hope this is clear. तो सर अब स्टार्ट करते हैं सेकंड केस। सेकंड केस क्या बोलता है? Time of supply of goods under reverse charge mechanism. Reverse charge mechanism क्या होता है? जहां पे गुड्स तो सप्लाई करता है सप्लायर, बट टैक्स पे करने की लाइबिलिटी आती है रिसिपिएंट की। टैक्स पे करने की किसकी लाइबिलिटी है? रिसिपिएंट की, जो कि रजिस्टर्ड है। तो आप बताइए टाइम ऑफ सप्लाई जब हम देखेंगे तो गवर्नमेंट किसको देखेगी? अनरजिस्टर्ड सप्लायर को देखेगी या रजिस्टर्ड रिसिपिएंट को देखेगी जिससे उसको टैक्स कलेक्ट करना है? तो ऑब्वियस सी बात है कि सर सरकार का ज़्यादा फोकस रहेगा रिसिपिएंट पे, इसलिए हम जो भी ये लिमिट्स देखेंगे वो रिसिपिएंट की नज़रों से देखेंगे। तो इसने क्या बोला कि date of receipt of goods, recipient को जब गुड्स रिसीव हुए, या डेट ऑफ पेमेंट, या रिसिपिएंट ने जब पेमेंट कर दिया हो, ये दोनों अगर नहीं है, दोनों अगर नहीं है तो फिर हम सप्लायर के पास चले जाएंगे और बोलेंगे यार तूने डेट ऑफ इनवॉइस क्या इशू करी थी, उससे थर्टी फर्स्ट डे, ये तीनों में विच एवर इज अर्लियर रहेगा उसको हम time of supply of goods under reverse charge mechanism मानेंगे। इसमें एक और छोटा सा पॉइंट है कि सर डेट ऑफ पेमेंट कब कंसिडर करेंगे, या तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जब एंट्री हो गई हो या फिर बैंक अकाउंट से डेबिट हो गया हो। यानी कि मैंने अपनी बुक्स में एंट्री कर ली सर एक तारीख को कि मेरे को इसको पैसे देने हैं, या तो तीन तारीख को मैंने एक्चुअल में पेमेंट कर दिया है, विच एवर इज अर्लियर को डेट ऑफ पेमेंट मानेंगे।
सर एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। जैसे एक्चुअली में होता क्या है कि सर एक चाय वाला है, चाय वाला, चाय वाला अनरजिस्टर्ड है, मज़े में रहता है, चाय बेचता है अपनी कंपनी को। कंपनी वाले को चाय कम मिली एक तारीख को और कंपनी वाले चाय पी गए, ठीक है। कंपनी वालों ने पेमेंट कब किया? दस तारीख को किया। अब इस केस में लाइबिलिटी टू पे टैक्स किसकी है? कंपनी वालों की है, ये तो हमने देख लिया। अब टाइम ऑफ सप्लाई मतलब कंपनी वाले टैक्स पे कब करेंगे, कब इनके ऊपर लाइबिलिटी अराइज होगी, अब हम देखते हैं। तो सर इस केस में बोलता है date of receipt of goods यानी कि एक आठ, या तो फिर डेट ऑफ पेमेंट दस आठ, या फिर चाय वाले को बोला तूने कब बना बिल बनाया था यार, तो उसने अपने वही कागज चिट्ठा छोटे वाली बुक खोल के देखा कि मैंने तो दो तारीख को बिल बनाया था, तो दो तारीख plus thirty first day whichever is earlier, इसमें हम मान लेंगे कि तब टाइम ऑफ सप्लाई है। तो इस केस में एक आठ, एक अगस्त को टाइम ऑफ सप्लाई मान ली जाएगी। I hope this is clear. इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल देख लेते हैं, क्योंकि आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है बहुत ज़्यादा। क्या ध्यान रखना है सर, इसमें देखते हैं। Determine the time of supply in case of RCM. तो फोर्थ मई को supplier issues goods taxable on reverse charge to Pillar and company. कोई बात नहीं सर। थर्टी डेज कब एक्सपायर हो रहे हैं इसके? जून थ्री को। ये आपको एक हिंट दे दी क्वेश्चन ने, ऐसी हिंट कभी भी मिल जाए तो आपको ध्यान रखना, थर्टी डेज वाला एक चेक भी हमको करना है। जून बारह को क्या हुआ, गुड्स इसको रिसीव हो गए और जून तेरह को पेमेंट आ गया। तो सर आरसीएम के बेस में कब कब होता है, तो date of receipt of goods, date of payment, या फिर सप्लायर ने जब बिल इशू किया उसका thirty first day whichever is earlier. तो इधर पे हम देख रहे हैं कि चार मई को तो क्या हुआ है, गुड्स रिसीव्ड हो गए, ठीक है। बारह, नहीं नहीं, बारह जून को एक्चुअली में गुड्स रिसीव हुए हैं और जुलाई को पेमेंट हुआ है। तो सप्लायर का फोर्थ मई को सप्लायर ने इनवॉइस इशू किया है, जिससे हम थर्टी फर्स्ट डे हमारे कब होते हैं, जून फोर्थ को होते हैं। ध्यान रखना जून थ्री तो सिर्फ थर्टी डेज का कंप्लीशन का टाइम दिया, थर्टी फर्स्ट डे का हमको देखना है जो कि जून फोर होता है। तो सर जून फोर, जून ट्वेल्व और जुलाई three whichever is earlier, यानी कि June four will be the time of supply. Answer देख लेते हैं, June four thirty first day time of supply हो जाएगा। तो सर आरसीएम के केस में क्या क्या देखना है हमको, सप्लायर को लेस इंपॉर्टेंस देना है, ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना है रिसिपेंट को। रिसिपेंट को गुड्स कब रिसीव हुआ, रिसिपेंट ने पेमेंट कब किया, ये दोनों अगर नहीं है तो date of issue of invoice से थर्टी फर्स्ट डे, इन तीनों का विच एवर इज अर्लियर देख के टाइम ऑफ सप्लाई माना जाएगा। I hope this is clear. तो सर हमने दो केसेस कवर कर लिए हैं गुड्स के, यानी कि टाइम ऑफ सप्लाई गुड्स के केस में एक तो फॉरवर्ड चार्ज में और दूसरा रिवर्स चार्ज में, ठीक है। अब हम देखते हैं सर कॉमन पॉइंट्स गुड्स और सर्विसेज के लिए। कॉमन पॉइंट्स गुड्स और सर्विसेज के लिए कौन से कॉमन पॉइंट्स देख रहे हैं?
एक तो वाउचर वाला केस और रेजिडुअल वाला केस, यानी कि, यानी कि, यानी कि एक चीज़ अपन हम देखते चलते हैं कि हमने क्या क्या कवर कर लिया, जिससे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाए। तो सर गुड्स के केस में फॉरवर्ड चार्ज कवर कर लिया है, रिवर्स चार्ज कवर कर लिया। अब हम क्या कवर करने जा रहे हैं, वाउचर्स और रेसिडुअल केसेस गुड्स का भी, वाउचर्स और रेसिडुअल केसेस सर्विसेज का भी, दोनों देखते हैं। तो sir time of supply of voucher क्या बोलता है, बहुत ही ईजी है। अगर वाउचर्स आइडेंटिफाइबल हो ना तो जिस दिन वाउचर इशू हुआ उसी दिन मान लिया जाएगा, बट अगर वाउचर से आइडेंटिफाइबल नहीं हो तो जिस दिन रिडम्पशन होगा उस दिन मानेंगे। यानी कि मैं मॉल गया, मैं मॉल गया और मैं, मेरे को वहाँ से मैंने शॉपिंग करी, जो शॉपिंग करी वो तो एक अलग मैटर है। शॉपिंग करने के बाद मेरे को एक, एक हज़ार रुपये का वाउचर दे के चला गया, कौन, जो भी काउंटर पे था। तो मैंने पूछा कि सर इस वाउचर का क्या काम है, इस वाउचर का क्या काम है। तो उसने मेरे को बोला कि आप कोई भी शर्ट खरीद सकते हो पेंटालून से, कोई भी शर्ट खरीद सकते हो पेंटालून से। ये बात कब की है, ये तीस जून की है। तो सर आप मेरे को बताइए कि इसमें time of supply of voucher क्या माना जाएगा, तो इसमें तीस जून ही मान लिया जाएगा वाउचर का, और एक हज़ार का सेल मान के सामने वाले को टैक्स पे करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसमें मेरे को सप्लाई आइडेंटिफाइबल थी कि भाई वाउचर क्या होगा, इसमें वाउचर के अगेंस्ट में क्या रिडीम होगा। बट अगर दूसरा केस बोलते हैं, मैं मॉल गया, मैं मॉल गया और मेरे को मॉल वाले ने एक वाउचर दिया एक हज़ार का, बट मैंने उससे पूछा कि सर वाउचर का क्या काम है, तो उसने बोला कि पूरे मॉल में आपको जो देखे ना एक हज़ार रुपये का खरीद सकते हो, पर एक महीने के अंदर, एक मंथ के अंदर। ये भी बात थी तीस जून की बात थी। तो इस केस में टाइम ऑफ सप्लाई थर्टी जून नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मेरे को पता नहीं है कि इसके अगेंस्ट में क्या रिडीम होने वाला। सपोज मैं पंद्रह जुलाई को आता हूँ वाउचर रिडीम करने, तो टाइम ऑफ सप्लाई पंद्रह जुलाई हो जाएगी। I hope this is clear. अब हम बात करते हैं रेसिडुअल केसेस। रेसिडुअल केस मतलब कि ऊपर वाले किसी केस में फॉल नहीं कर रहा है, ये कभी भी क्वेश्चन पूछा नहीं जाएगा एग्जाम में, बट ठीक है कवर करते हैं इसको। Twelve five thirteen five, twelve four thirteen four, twelve five thirteen five, twelve six thirteen six, ठीक है। पीरियोडिक रिटर्न्स अगर फाइल होने वाले हो तो date of filing of the return, but आपके रिटर्न्स भी फाइल नहीं करते हो, आपके कुछ रिकॉर्ड्स ही नहीं रखते हो, तो जिस date, date on which payment is made, जिस दिन पेमेंट मानेंगे, अ, होगा उसी दिन मान लेंगे कि आज ही आपको टैक्स इनवॉइस इशू करना था और आज की ही टाइम ऑफ सप्लाई है, ठीक है। ये दोनों केस हो जाते हैं। अब बोलते सर ट्वेल्व सिक्स और थर्टीन सिक्स, मतलब गुड्स के केस में भी और सर्विसेज के केस में भी time of supply interest, late fees और पेनल्टी की कब होगी। तो सर अब डिस्कस करते हैं हम। एक कस्टमर आया, एक कस्टमर आया, उसको मैंने एक लाख रुपए का बिल दिया प्लस अठारह हज़ार, एक लाख अठारह हज़ार रुपये का बिल दिया, और उसको मैंने बोला कि सर आप थर्टी डेज़ में मेरे को पेमेंट करके जाना। बोले कोई दिक्कत नहीं, गुड्स ले गया, यूज़ कर लिया, मज़े कर रहा है, वो डेली दिख रहा है मेरे को। अब सर यहाँ से थर्टी फाइव डेज़ हो गए, मैंने उसको कॉल किया, मैंने कहा सर आपको पेमेंट देना था एक लाख अठारह हज़ार का, अभी तक दिया नहीं आपने। बोला अरे देता हूँ, अरे देता हूँ।
तो मैंने बोला कि सर एक बात ध्यान रखना, पर डे का दो हज़ार रुपये का इंटरेस्ट लगेगा, पर डे का दो हज़ार रुपये का इंटरेस्ट लगेगा। भाई साहब घबरा गए और थर्टी सिक्स्थ डे ही आ गए मेरे पास। तो क्या आप बताइए पहले मैं इससे पेमेंट कितना लूँगा? एक लाख अठारह हज़ार तो लूँगा, प्लस छः दिन डिले है तो इसका बारह हज़ार भी लूँगा, मतलब कि एक लाख तीस हज़ार रुपये टोटल पेमेंट लूँगा। तो अब ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि ये जो बारह हज़ार आपने लेट फीस ली है ना, बारह हज़ार लेट फीस ली है, इसका टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा? तो एक्ट बोलता है कि sir date of receipt of payment, date of receipt of payment को ही मान लिया जाएगा टाइम ऑफ सप्लाई। यानी कि यहाँ पे मेरी सर्विस हुई, उसके लिए मैं इसको इग्नोर करूँगा इंटरेस्ट वाले पार्ट को। मेरा इंटरेस्ट वाला पार्ट थर्टी सिक्स डे में मेरे को पेमेंट आया ना, तो मैं मानूँगा यही मेरा टाइम ऑफ सप्लाई था। अगर मैं थोड़ा सा आपको इसके बारे में और बताऊँ, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है इसमें, बट ये जो बारह हज़ार रुपये है, क्या ये इंक्लूसिव ऑफ GST होगा कि एक्सक्लूसिव ऑफ GST होगा? बताओ बताओ बताओ, जल्दी बताओ। ये एक लाख अठारह हज़ार है सर, ये तो इंक्लूसिव ऑफ GST है, तो क्या ये बारह हज़ार रुपये इंक्लूसिव है कि एक्सक्लूसिव है? यानी कि उसने मेरे को बारह हज़ार रुपये दिए, तो क्या मेरे को बारह हज़ार रुपये वापस जाके अठारह परसेंट टैक्स लगा के पे करना है? सर इतनी भसड़ नहीं करनी है हमको, सीधा सिंपल है। ये जो बारह हज़ार है वो भी इंक्लूसिव ऑफ टैक्स है, यानी कि रिवर्स कैलकुलेशन करके इसका जो भी आएगा दस हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये में सपोज टैक्स आता है, तो ये, अ, बारह हज़ार के लिए जो इनवॉइस बनाएगा वो दस हज़ार प्लस दो हज़ार बनाएगा लेट फीस का, और ये हमारा टाइम ऑफ सप्लाई हो जाता है। I hope this is clear. अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ do like share और सब्सक्राइब। भाई लाइक कर देना यार, शेयर भी कर देना अपने दोस्तों से। कुछ भी डाउट हो तो कभी भी आप मेरे को कॉल भी कर सकते हो, मैसेज भी कर सकते हो। थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा यार। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करके बताओ कि सर कैसा लग रहा है आपको, अच्छा लग रहा है बुरा लग रहा है। अच्छा लग रहा है तो आप अच्छा लिखो, बुरा लग रहा है तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मेरे को सजेशन डालो, मैं उस हिसाब से आपको करूँगा। ये नोट्स मेरे Telegram पे मिल जाएंगे। I hope this is clear. मतलब हमने क्या क्या पढ़ लिया, गुड्स के केस में चारों केस कवर कर लिए, सर्विसेज के दो केसेस कवर कर लिया। गुड्स का क्या क्या कवर कर लिया है, reverse charge, forward charge, residual cases और वाउचर। सर्विसेज का क्या कवर कर लिया, वाउचर और रेसिडुअल केस, क्योंकि ये कॉमन था। अब हमारे पास क्या बच रहा है सर, सर्विसेज का फॉरवर्ड चार्ज और रिवर्स चार्ज। सर अब स्टार्ट करते हैं time of supply of services under forward charge. अभी तक आपने देख लिया होगा हम टाइम ऑफ सप्लाई जो भी चैप्टर पढ़ रहे हैं तो हमको आंसर किस फॉर्म में करना है, आंसर हमको डेट्स में करना है सर, आंसर हमको डेट में करना है। इसमें अमाउंट का कुछ ज़्यादा रोल नहीं है। जो मैंने ऊपर अमाउंट्स बताया वो आपका वैल्यूएशन वाले चैप्टर का है, वो आपके सिर्फ नॉलेज के लिए बताया था मैंने, जो कि अगले चैप्टर में हम कवर करेंगे। साथ में लिंक बन जाती है तो भाई बता देता हूँ, बाकी आपको डेट्स सिर्फ मैटर है। अब क्या बोलता है, time of supply of services under forward charge. Forward charge में सर डेट ऑफ सप्लाई कब मानेंगे, टाइम ऑफ सप्लाई कब मानेंगे। इसमें दो केसेस देखने हैं, इनवॉइस टाइम लिमिट में इशू हुआ है कि नहीं हुआ है। पहले बोलते हैं सर इनवॉइस टाइम लिमिट में इशू हुआ है, यानी कि invoice is issued within thirty days.
45 days in case of banking और इंश्योरेंस, ठीक है। तो इनवॉइस अगर 30 दिन के अंदर इशू हुआ है ना तो ही हम फिर इनवॉइस को कंसिडर करेंगे अपनी लिमिट्स में, नहीं तो इनवॉइस को धक्के मार के भगा देंगे। तो पता चला ना इनवॉइस इशू हुआ है तो date of issue of invoice या date of payment whichever is earlier. बहुत ईजी है सर, इनवॉइस टाइम पे इशू हुआ है तो डेट ऑफ इनवॉइस या पेमेंट विच एवर इज अर्लियर। पर इनवॉइस टाइम पे इशू हुआ ही नहीं है तो हम इनवॉइस को क्यों देखेंगे? अब हम कुछ तीसरी चीज़ निकाल लेंगे। क्या निकालेंगे? डेट ऑफ कंप्लीशन, यानी कि भाई तूने सर्विस कम कंप्लीट करी उस दिन को मान लेंगे, या फिर date of payment whichever is earlier, यानी कि 30 दिन के अंदर इनवॉइस बन जाता है तो डेट ऑफ इनवॉइस और पेमेंट, 30 दिन के अंदर नहीं बनता है डेट ऑफ कंप्लीशन और date of payment whichever is earlier. एक इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल लूंगा, कॉम्प्रिहेंसिव एग्जाम्पल रहेगा, बट उससे पहले एक और चीज़ देखना है सर, एडवांस का क्या ट्रीटमेंट होता है। Just a second, not responding, Microsoft Edge is not responding, छोड़ो समझते हैं सही। सर एडवांस का क्या ट्रीटमेंट होता है, यानी कि मैंने कोई भी गुड्स सप्लाई किया, मैंने उसका इनवॉइस भी दे दिया है, बट मेरे को उसका एडवांस पैसा आ रहा है, तो क्या जो एडवांस पैसा आ रहा है उसको मैं मानूंगा कि नहीं मानूंगा? तो इसके लिए एक्ट बोलता है कि सर अगर आप गुड्स बेच रहे हो, अगर आप गुड्स बेच रहे हो तो आपको एडवांस को कंसिडर नहीं करना है, आपको वही नॉर्मल लिमिट देखना हो। बट अगर आप सर्विसेज देख रहे हो ना, तो जिस दिन एडवांस आ जाएगा ना तो उस दिन मान ली जाएगी कि आपकी एक पार्ट ऑफ सर्विस सेल हो चुका है और आपको इनवॉइस बनाना पड़ेगा और आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। यानी कि एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूँ, यहाँ पे मैंने सर्विस देना स्टार्ट करी, यहाँ पे मेरी सर्विस कंप्लीट हो गई, यहाँ पे मेरे को पेमेंट आ गया, यहाँ पे मैं, मैंने इनवॉइस इशू कर दिया। तो सर क्या अगर थर्टी डेज़ के अंदर इनवॉइस इशू हो, हो जाता है तो इनवॉइस और पेमेंट विच एवर इज अर्लियर देते हैं, बट अगर थर्टी डेज़ के बाद होता है तो कंप्लीशन और पेमेंट विच एवर इज अर्लियर लेते हैं। बट मेरे को सर आधा एडवांस यहाँ पे आ गया था फिफ्टी परसेंट, तो टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा? तो एक्ट बोलता है कि ये fifty percent of the time के लिए टाइम ऑफ सप्लाई यहाँ हो जाएगा और बाकी फिफ्टी परसेंट के लिए आप देख लो कंप्लीशन ऑफ इनवॉइस या फिर इनवॉइस और पेमेंट जो भी आपको देखना है। यानी कि आपको ध्यान रखना है कि एडवांस के केस में जब एडवांस रिसीव होता है ना सर्विसेज के केस में, तो उसको भी एक आपको टाइम ऑफ सप्लाई मानना पड़ेगा। इसका एक एग्जाम, एग्जाम्पल लेते हैं। सर एडवांस मेरे को रिसीव हुआ सोलह नौ दो हज़ार बाईस को, कितना? पचास हज़ार रुपये। अब मैं गुड्स भी इस केस में कवर कर रहा हूँ और सर्विसेज को भी। तो अगर रिमूवल ऑफ गुड्स कब हुआ? उन्नीस बारह को, या फिर कंप्लीशन ऑफ सर्विस कब हुई मेरी? उन्नीस बारह को। इनवॉइस कब बनाया मैंने? पच्चीस बारह को। कितना इनवॉइस बनाया? एक लाख प्लस अठारह परसेंट GST, यानी कि एक लाख अठारह हज़ार। फाइनल पेमेंट कब आ गया? छः जनवरी दो हज़ार तेईस को। टाइम ऑफ सप्लाई बताना है गुड्स का भी सर्विस का भी। तो आप लोग बताओ क्या होगा, बताओ बताओ बताओ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। तो सर मैं अगर बात करूँ रिमूवल ऑफ गुड्स के लिए, अगर मैं गुड्स केस कर रहा हूँ तो गुड्स के लिए एडवांस को कंसिडर करना है क्या? तो एक्ट बोलता नहीं। तो इस केस में आपका टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा? रिमूवल ऑफ गुड्स और और, और, और invoice whichever is earlier, removal of goods और इनवॉइस विच एवर इज अर्लियर। तो इस केस में हमारा रिमूवल ऑफ गुड्स हो जाएगा, यानी कि 19/12/2022। कहाँ से देखा सर ये आपने? डेट ऑफ इनवॉइस और रिमूवल विच एवर इज अर्लियर। तो मेरा डेट ऑफ इनवॉइस क्या था? डेट ऑफ इनवॉइस था मेरा 25/12 और रिमूवल था 19/12, तो 19/12 हो जाएगा और इसमें हमको एडवांस नहीं देखना है। अब बात करते हैं सर्विसेज की। तो सर्विसेज के केस में टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा? तो सर 50,000 के लिए टाइम ऑफ सप्लाई होगा 16/9, 50 के लिए 16/9 हो जाएगा और बाकी sixty eight thousand, 68,000 ही आएगा ना, 1,18,000 का बिल था, 50,000 एडवांस आ गया, 68 रिमेनिंग बैलेंस है। इसके लिए मेरा होगा जो भी मेरा नॉर्मल केस देखते हैं कि सर अगर इनवॉइस 30 डेज के अंदर इशू हुआ है तो डेट ऑफ इनवॉइस और पेमेंट विच एवर इज अर्लियर। हमारे केस में 19/12 को कंप्लीट हो गई थी, तो और कुछ दिन बाद 6-7 दिन बाद ही मेरा इनवॉइस इशू हो गया, यानी कि फर्स्ट केस एप्लीकेबल है। और उस केस में क्या बोलता है, डेट ऑफ इनवॉइस और date of payment whichever is earlier, यानी कि 25/12 पहले है तो 25/12 मेरा टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगा। I hope this is clear. अब थोड़ा सा आगे डिस्कशन को बढ़ाते हैं कि सर ये जो 50,000 आया था क्या ये इंक्लूसिव था कि एक्सक्लूसिव ऑफ GST था? तो सर ये 50,000 जो रहता है ना वो इंक्लूसिव ऑफ GST रहता है, यानी कि 42,000, यानी कि 16/9 को टाइम ऑफ सप्लाई मानेंगे। अब जो रिटर्न भरेगा सप्लायर, सप्लायर अपना रिटर्न भरेगा तो उसमें टैक्स डिस्चार्ज करेगा, तो टैक्स कैसे डिस्चार्ज करेगा? 42,372 प्लस GST अमाउंट 7627, 50,000, मतलब ये 50,000 का रिवर्स कैलकुलेशन करके निकाला तो ये टैक्स उतना पे कर देगा। बाद में 68,000 आया ना तो उसका भी सेम करके 25/12 को 10,000 का टैक्स भर देगा और 57,000 उसका टैक्सेबल वैल्यू हो जाएगी। ध्यान रखना 68,000 आया लास्ट पेमेंट तो आपको ये नहीं मानना है कि सर दिख रहा है 18,000 इसमें GST दिख रहा है साफ साफ और 50,000 टैक्सेबल वैल्यू, 18,000 GST दिख रहा है पर वो है नहीं। I hope this is clear. अगर मैं क्रिस्प में एक बार और बताऊं तो सर एडवांस जिस दिन रिसीव हो जाता है सर्विस के केस में उसको टाइम ऑफ सप्लाई मान लिया जाता है, और बाकी अदर केस में हमको ये दोनों लिमिट देखना है कि टाइम ऑफ सप्लाई कब था इसका, आ, 30 डेज में हुआ या फिर 30 डेज के बाद हुआ। I hope this is clear. इसके बाद क्या बोलता है, अगर ए और बी दोनों अप्लाई नहीं होता है तो टाइम ऑफ सप्लाई कब माना जाएगा, जब रिसिपिएंट के बुक्स में रिकॉर्ड होता है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड होता है। इसके बाद एक और केस बोलता है सर क्या, in case of insurance company, banking company, financial institution, NBFC, telecom company making taxable supply between distinct person. Distinct person कौन होता है, एक ही पर्सन के 2 या 3 रजिस्ट्रेशन होते हैं या 4 रजिस्ट्रेशन होते हैं अलग-अलग स्टेट में या सेम स्टेट में, तो उनके बीच में जो भी ट्रांजैक्शन होता है उसको हम डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में ट्रांजैक्शन बोलते हैं। इनवॉइस कब इशू हो जाना चाहिए, before recording such supply in books of accounts या फिर एक्सपायरी ऑफ क्वार्टर, यानी कि फॉर एग्जाम्पल।
बुक्स ऑफ अकाउंट्स में मैंने कब, मैंने एक अपने दिल्ली वाली ब्रांच ने एक मुंबई वाले को सर्विस प्रोवाइड करी, डिस्टिंक्ट वाले को, ठीक है। इस केस में सपोज थर्टीएथ मार्च को बुक्स ऑफ अकाउंट्स में मैंने रिकॉर्ड्स कर ली सर्विस, और एक्चुअली में मेरा इनवॉइस इशू हुआ 5 अप्रैल को, पेमेंट आया 10 अप्रैल को। इस केस में मैं कब मानूँगा टाइम ऑफ सप्लाई, तो या तो थर्टीएथ, थर्टीएथ मार्च को या फिर क्वार्टर एंड कब हो रहा है मेरा थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो इस केस में थर्टीएथ को मानेंगे। मतलब थर्टीएथ को कंपेयर करूँगा थर्टी फर्स्ट मार्च से, ना कि फिफ्थ अप्रैल से या तो आगे वाली डेट से। I hope this is clear. आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो you can text me any time. अब छोटे-छोटे केसेस दो तीन रह गए हैं जिसको हम देख लेते हैं। Continuous supply of service, continuous supply of service कब माना जाएगा? जब 3 महीने से ज़्यादा सर्विस प्रोवाइड हो रही हो। उस केस में टाइम ऑफ सप्लाई क्या माना जाएगा? तो या तो फिर डेट ऑफ पेमेंट अगर पता है तो ऑन और before date of payment, date of payment नहीं पता है तो on, on the date of receipt of payment, यानी कि पेमेंट से ही लिंक है। सर पेमेंट का डेट पता है तो पेमेंट डेट, पेमेंट के डेट के पहले वाला हो जाना चाहिए इनवॉइस इशू, ठीक है। डेट ऑफ पेमेंट नहीं पता है तो जिस दिन पेमेंट हो रहा है, जिस दिन पेमेंट हो रहा है उस दिन इनवॉइस इशू हो जाना चाहिए। या फिर date of payment finalised on completion of event, यानी कि सर मेरा इवेंट है, मेरे को पता है कि एक अप्रैल को मेरे को, एक अप्रैल को मेरे को थर्टी परसेंट कंप्लीट करना है, एक मा-, एक जुलाई को मेरे को थर्टी परसेंट करना है और एक सितंबर को बाकी फोर्टी परसेंट करना है। मेरे को पता है ये चीज़, तो ऑन और बिफोर कंप्लीशन ऑफ इवेंट को मान लिया जाएगा कंटिन्यूस सप्लाई ऑफ सर्विस के केस में। अब अगला पॉइंट बोलता है कि अगर सप्लाई ऑफ सर्विस सीजेस हो जाती है, मतलब कि मैंने आपको कंसल्टेंसी दी, मेरे को आपको तीन महीने की कंसल्टेंसी देनी थी पर एक महीने हुआ और मेरा मन हट गया और मैंने बोला कि नहीं देना यार, मन भाड़ में जाओ, तब क्या होगा सर? तो where of supply of service ceases before the completion of supply, invoice कब इशू हो जाना चाहिए था? At the time when supply ceases, ठीक है। सपोज सर मेरे को तीन मंथ की सर्विस देनी थी, एक मंथ की मैंने आपको सर्विस दी और कितनी दी? थर्टी परसेंट दी। तो एक्ट बोलता है कि आपको एक मंथ पे ही इनवॉइस इशू हो जाना चाहिए और थर्टी परसेंट वाली वैल्यू का इनवॉइस इशू हो जाना चाहिए। बहुत सिंपल है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। अगर छोड़ दी सर्विस तो उस दिन तक आपको, अ, इनवॉइस बनाना है और टैक्स पे करना है। अब सर थर्टीन थ्री क्या बोलता है? Time of supply of service under reverse charge. हमने गुड्स का दोनों केस देख लिए, सर्विसेज के भी दोनों केस देख लिए, दूसरा केस चल रहा है रिवर्स चार्ज का, ठीक है। रिवर्स चार्ज कब होता है? मान लो मैं एक कंसल्टेंट हूँ, मैं एक लॉयर हूँ और मैंने एक बिजनेस वाले को सर्विस प्रोवाइड करी, तो इस केस में बिजनेस वाले के ऊपर लाइबिलिटी आ जाती है कि सर आपको ये वाली सर्विस पे टैक्स पे करना है, ठीक है। तो सर इस केस में कब माना जाएगा time of supply? Date of payment या तो फिर date of invoice plus sixty first day. हमने गुड्स के केस में क्या क्या देखा था? गुड्स के केस में देखा था रिसीट ऑफ गुड्स, डेट ऑफ पेमेंट या फिर डेट ऑफ इनवॉइस से थर्टी फर्स्ट डे, ठीक है। बट सर्विसेज के केस में रिसीट ऑफ सर्विसेज को पता करना डेट बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, इसलिए इसको हमने हटा दिया, ठीक है। और क्या रख दिया, उसको हटा के हमने यहाँ पे तीस दिन और जोड़ दिए, आपको ऐसे ध्यान रखना है। तो डेट ऑफ पेमेंट या फिर डेट ऑफ इनवॉइस जब सप्लायर ने इशू किया उससे सिक्सटी फर्स्ट डे, ध्यान रखना सिक्सटी फर्स्ट डे। और डेट ऑफ पेमेंट कब माना जाएगा, बुक्स में जब एंटर करे हो या फिर बैंक अकाउंट जब भी डेबिट हुआ हो, which ever is earlier, ठीक है। अब इसके बाद एक और केस आता है कि अगर services received from associate enterprise outside India, outside India, outside India, यानी कि मैं इंडिया में हूँ, ये पाकिस्तान है, मैंने एक पाकिस्तान वाले से सर्विस रिसीव करी है और पाकिस्तानी बिल बना है मेरे पास। सर पाकिस्तानी बिल है, पाकिस्तानी इनवॉइस है, बहुत ही ख़राब इनवॉइस है, हमको देखना ही नहीं है। आपको ऐसे ध्यान रखना है कि पाकिस्तानी इनवॉइस है सर, मेरे को देखना ही नहीं है, काट के फाड़ के फेंक देना, काट के फाड़ के फेंक देना, यानी कि ये कंडीशन ही छोड़ देना। अगर एसोसिएट एंटरप्राइज से आउटसाइड इंडिया से गुड सर्विस हुई है तो सिर्फ आपको यही देखना है, date of payment, date of entry, uh, in books of accounts या फिर बैंक अकाउंट डेबिट हुआ, whichever is earlier. I hope this is clear. एक बहुत छोटा सा केस बचा है, पेमेंट अप टू वन थाउजेंड, उसको कवर करके चैप्टर फिनिश हो जाएगा। सर लास्ट केस डिस्कस करते हैं। लास्ट केस क्या बोलता है? लास्ट केस बोलता है हमारा कि अगर एक हज़ार रुपये तक के एडवांस रिसीव हुए हैं तो उस केस में क्या करना है। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। मैं हूँ सी ए, मैं हूँ सी ए, मैं GST रिटर्न भरता हूँ रामू काका के। मैं कितना चार्ज करता हूँ रामू काका से? छः सौ रुपये पर मंथ चार्ज करता हूँ। मैंने अप्रैल का रिटर्न भरा और उनको इनवॉइस भेज दिया सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का। रामू काका मेरे ऑफिस आए और मेरे को एक हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये के दो नोट रख के चले गए मेरी टेबल पे। मैं जैसे ही चार सौ रुपये लौटा रहा था, रामू काका बोले अरे पागल है क्या, रख ले अगले महीने एडजस्ट कर लेना। सर रामू काका ने जैसे ही बोला अगले महीने एडजस्ट कर लेना, मैं टेंशन में आ गया। आप बताओ कि मैं क्यों टेंशन में आया, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। मैं इसलिए टेंशन में आया क्योंकि चार छः सौ रुपये का जो इनवॉइस बनाया था उस पर तो मैं टैक्स डिस्चार्ज कर दूँगा अप्रैल के मंथ में ही, बट रामू काका ने चार सौ रुपये जो एडवांस दे दिया और हमने ऊपर पढ़ा कि एडवांस के केस में कब टैक्स पे करना रहता है, जब रिसीव्ड हो जाए, यानी कि मेरे को चार सौ रुपये पे भी एडवांस अप्रैल में देना पड़ेगा। मैं टेंशन में आ गया, मैं गवर्नमेंट के पास गया, गवर्नमेंट से मैंने बोला कि सर रामू काका ने मेरे को हज़ार रुपये दे दिए हैं जिसमें से वो चार सौ रुपये अगले महीने के हैं, तो मैं क्या करूँ? तो सरकार ने बोला कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं, हज़ार रुपये तक के अगर एडवांस हो रहे हो ना, हज़ार रुपये तक के एडवांस, तो आप अगले बिल से एडजस्ट कर सकते हो। यानी कि मेरे को पहले छः सौ रुपये पे देना था और अगले महीने भी मैंने मई में सर्विस प्रोवाइड करी, छः सौ रुपये का बिल भेजा, पर रामू काका ने सिर्फ दो सौ रुपये ही दिए कि पिछले महीने मैंने दे चुका था ना, दे चुका था ना चार सौ रुपये। तो, आ, एक्ट बोलता है कि आपको अगर हज़ार रुपये तक के एडवांस है तो, तो आपकी चॉइस है, आप चाहो तो अप्रैल में भी दे सकते हो, चाहो तो मई में भी दे सकते हो। तो यानी कि मैं ये चार सौ रुपये रख लूँगा और इसको अगले महीने दो सौ रुपये प्लस चार सौ एडवांस, यानी कि छः सौ रुपये की सर्विस, छः सौ रुपये का इनवॉइस है ना, तो इनवॉइस वैल्यू पे ही टैक्स पे कर दूंगा। In simple words, date of issue of invoice of चार सौ rupees, advance received in April is May, मतलब जो चार सौ रुपये हुए एडवांस आए ना, तो उन, उसका भी डे-, अ, टाइम ऑफ सप्लाई मई मान लेंगे।
I hope this is clear. अब इसी केस में बात करते हैं कि अगर गुड्स होता है तो गुड्स के केस में सर नो वरीज, क्योंकि गुड्स के एडवांस पे कोई भी टैक्स नहीं लगता है। I hope this is clear. अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना और मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना आपको लेक्चर कैसे लगे।